सबी सुहागनों को हमारी तरफ से चटपटी चटोरी रसोई की तरफ से हैप्पी करवा चौत की धे सारी शुब कामना है आज जो मैं आप लोग के साथ रसेपी शेयर करने वाली हूँ वह बहुत ईजी है बनाने में बहुत आसान है आप इजीली घर पे रखे वे सामान से इसे बना सकते हैं इस पेस्टिवल इसे जरूर ट्राइ कीजेगा और रसेपी अगर आपको अच्छी लगे तो फ्लीज पॉ टिक्स्चर में भी यह बहुत सॉफ्ट और मॉइस्ट बनती है अगर इसे जो है प्रॉपर मेजरमेंट के साथ बनाया जाए अगर आप भी एकदम सॉफ्ट और मॉइस्ट बिल्कुल बाजार जैसी एकदम हलवाई जैसी जो है बेसन की बरफी घर पर बनाना चाहते हैं तो अगर इसे जो है इस धंग से आप बनाएंगे न तो आपको यह लगेगा ही निए कि यह बेसन की बर्फी है यह बहुत टेस्टी डिलिशियस और यम्मी होती है और टेक्स्चर में इतनी सॉफ्ट होती है कि मुह में जाते गुल जाती है तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते है इस तरह से यह देखिये घ्ट बलेएं जबर्टी सब्सक्राइए तो रखे में इस और गोढ़ी लिए जऑ सकते हैं पर अपनी पसंद्से कोई भी घ्ट गील ले सकते हैं पर देसी गी में यह बहुत अच्छी बंती है यहां पर मैंने जो है 200 ग्राम बेसन लिया ढखें cage यह एक कप है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसे हमें जो है low flame पर कुप करना है, धीरे धीरे जो है आप बेसन को गी में अच्छे से मिक्स करते जाएए, इस तरह से यह देखिए इसमें कोई भी जिवेंब लंप्स नहीं होना चाहिए, जैसे जैसे आप इसे जो है, भी अपने आप लूज होता चला जाएगा स्टार्टिंग में ऐसा लगेगा कि यह तो बहुत थोड़ा घी लग रहा है बड़ा सुखा सुखा सा लग रहा है लेकिन जैसे जैसे आप इसे रोस्ट करेंगे ना इसे बिलकुल लो फ्लेम पर रोस्ट करना है यह अपना जो ऑईल है अपने आप जो है रिलीज करता चला जाएगा और धीरे धीरे जो है यह एक पेस्ट आइप का हो जाएगा अगर आपको लगता है कि बीच में जो है यह कापी सुखा सा लग रहा है तो आप एक टेबल स्पून जो है कि इसमें और एड़ कर सकते हैं और यह देखिए एक टे चला चाहिए गोलडन ब्राउन लेकिन यहां में धीरे धीरे भून कर लाना है ऐक दम से गैन स्तेज कर दी और भून कर ब्लकुल ब्राउन कर दिया वह अंदसे कच्छा रह जाता है यह देखिए यह हमारा जो है बिलकुल परफेक्ट बना है इस टेज पर हम जो है इसमें ए प्वेजेसा तेस्ट आने वाला है आपको बेसन की परफी में और यह बहुत टेस्टी लगती है इस तरह से दीरे-दीरे हम इसे जू हैं मिक्स करेंगे मैंने जू है जो है गयस की जो फ्लेम है वह इस टाइम पर ऑफ कर दी है और आफ क्योंकि ये अलड़ी जू है काफी गरम दीरे दीर हम इसमें जो एड करेंगे और यह मिक्स होता जाएगा अब हम जो है इसके एक चाशनी बना लेते हैं मैंने यहाँ पर एक कप शुगर लिया है और हाफ कप पानी डाला है जितनी चीनी उसका आदा मेरे पानी यूज किया है हमें जो है इसे इतना पकाना है कि जो च चाशनी बनानी है यह देखिए इस तरह ऐसे लग रहा है जैसे हाथों में हलका हलका चिपक रहा हो बस इस टेश पर हम जो है गैंस की फ्लेम बंद कर देंगे और जो है अपने बेसन के मिक्स्चर में इसे धीरे-धीरे एड़ करेंगे आप चाहें तो चाशनी में जो है इलाइची का फ्लेवर भी एड़ कर सकते हैं यह देखिए इस तरह से अब इससे धीरे-धीरे हम मिक्स करेंगे हमें जो चाशनी है वो एक साथ नहीं डालनी है थोड़ा-थोड़ा करके हम इसे एड़ करेंगे ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए और एक स्मूध सा पेस्ट बने यह देखिए इस तरह से हम जो है थोड़ा-थोड़ा करके चाशनी को एड़ करेंगे और इसे जो है धीरे- डाल दी है और वेसन असारी चाशनी को अबज़र कर लिया है यह देखिए इस तरह से अब आप जो है गैस की फ्लेम को लो कर दीजिए और एक मिनट के लिए इसे जो है अच्छे से चला लीजिए ताकि यह सारा कुछ जो अच्छे से मिक्स हो जाए बेसन और चाशनी आपस में एक मिनट लो फ्लेम पर कुक करने के बाद इसे बंद कर देंगे और हम जो है जिस बरतन में इसे जमाना चाहते हैं उसे ऑईल से घ्रीज करेंगे आप यस तरह का केक दिन ले सकते हैं कोई जो है बर्फी वाली प्लेट ले सकते हैं आप से प्लेट नॉर्मल गर में जो प्लेट या थाली होती है उसमें प्लैट गयो से में फोर कर देंगे और सपैeln आवалась रूप से जो है इसे अच्छे से स्मूथ कर देंगे कि जो है बरफी एकदम स्मूथ और फाइन दिखें यह देखिए इस तरह से इसे अच्छे से स्मूथ कर दीजी अब इसे जो हमने सेट करने के लिए एक से दो घंटा रग दिया था अब इसे जो हम पीजिस में काट लेते हैं यह देखीए हमारी जो बरफी एएगदम soft और smooth बनी है यह देखीर फ्रिंस बिल्कल बाजार जैसी बरफी बनी है अब इसे जो है बिल्कल भी फ्रिज में set मत कीजेगा इसे रूम टेंप्रेचर पर ही एक से दो घंटा सेट होने दीजेगा यह बहुत अच्छी बनती है यह देखिए कोई कह सकता है है हमने भरफी जो है घर पर बनाई है एकदम टेस्टी अमेजिंग और देखने में भी बहुत सुंदर लग रही है खाने में तो टेस्टी है ही रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज फॉलो कीजेगा और मेरे चैनल को जादा से जादा आ सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं इस फेस्टिवल आप जो है इस बर्फी को घर पर जरूर ट्राइ कीजेगा और मुझे जरूर बताईएगा कि आपकी बर्फी जो है कैसी बनी थैंक यू यू मेः लाओ डंचन क्यों है इस बरूट के बेंगा मेः और इजाएगा कि फ्रोट।